हलो फ्रेंड्स, वर्टकम बैक टू किट्स्टडी कॉर्णर, आज मैं आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ, चैप्टर नूम्बर फिफ्टीन है हमारा इंग्लिश क्रामर का प्रपॉजिशन्स, प्रपॉजिशन्स के बारे में इसके अंदर हम रीड करेंगे चैप में पूरा का पूरा और फिर देखते हैं इसके एक्सिसाइज को, सबसे पहले, look at the pictures and read the sentences below them, ओके कुछ pictures दी हुई है यहाँ पर, उन्हें हमें read करना है, उनकी निचे दो sentences दी हुए है, फर्स जो picture हमें यह दे रखी है, इसके अंदर क्या है, अदित्यास बैलून is hanging over the house, अ अदित्यास का बैलून जो है, वो कहाँ पर है, over the house, over the house means घर के उपर, तो यह क्या बता रहा है बैलून की, यहाँ पर बैलून के बारे में पूछा है, ठीक है, तो यह क्या बता रहा है, बैलून की position को, उसका बैलून कहा है, घर के उपर है, over the house, next जो picture है हमारी next picture के अंद the tree, the cow is under the tree, under क्या है यहाँ पर हमारा proposition है, क्योंकि वो बता रहा है कि cow जो है वो tree के नीचे है, ठीक है, under the tree, next दिखने हैं हम, next picture क्या दिये हुई है, next picture दिये हुई है, the cat is in the basket, the cat is in the basket, in क्या है, in भी हमारा proposition है, क्योंकि वो हमें क्या बता रहा है, कि जो cat है, वो कहाँ पर है, उसकी position को बता रहा है, कि cat किस जगहा पर है, ठीक है, तो in क्या हो गया, in हो गया हमारा proposition और वो बता रहा है कि वो basket में है, ठीक है, next picture क्या है, next picture है, the puppy is behind the chair, the puppy, puppy means यह जो doggy है इसके बारे में बताया जा रहा है वो कहा कर रहा है वो behind the chair behind means क्या होता है behind means होता है पीछे वो chair केher है तो यहां पर हमें क्या बता लगा कि position जो है इस puppy की वो क्या है वो chair के पीछे है behind the chair है तो आप लोको अभी 4 positions पता लगी over, over means किसी भी चीज के ओपर होना, under किसी वस्तू की नीचे होना और in किसी चीज में होना अंदर होना उसके ठीक है और behind, behind means simply क्या हो गया पीछे होना, और भी pictures को देखते हैं, जिसे की first अब यहाँ पर हमारी आती है ये the baby is in front of the table in front का मतलब क्या हुआ in front means होता है सामने होना, या फिर आगे होना, यह जो baby है वो table के आगे है उसके सामने है, simply in front भी हमारा क्या है, proposition है next picture है हमारी, the bird is near the window जो word है, इस bird के बारे में पूछे रहे हैं, इसकी position के बारे में पूछे तो इसकी position क्या है वो near है window की, ठीक ही, जो window दी हुई है इस window के ये near है the bird is near the window next क्या है रूही, रूही's bag is between the chairs रूही ये जो लड़की है ये दी हुई है, इसके back की position पूछ रहे है, तो इसकी back की position क्या है वो between है, between means beach में है, दो चीजों के beach में है, तो between भी हमारा यहाँ पे proposition हो जाता है, तो ये proposition किस चीज की बता रहा है bag की बता रहा है, और bag क्या होता है हमारा noun होता है, जब भी हम noun या फिर pronoun की position को बताते हैं, उसके लिए हम prepositions का use करते हैं next देखते हैं, next कुछ और भी दिये हो है तो रुही's bag is under the table अब यहाँ पर क्या बता है कि यहाँ पे रुही का जो bag है वो कहा है under the table, table के नीचे है, ठीक है the fruit basket is on her head अब देखिए, on means भी पर होता है और अभी जो हमने देखा था यहाँ पर, over means भी उपर होता है, अब इन दोनों में अंतर क्या होता है, over का मतलब होता है किसी भी चीज के उपर, उपर की तरफ होना उससे touch नहीं कह रहा है यह जो balloon है, यहाँ पर क्या है यह चट से touch नहीं हो रहा है, इसके उपर दूर है, बट यहाँ पर जो हमने on का use किया है, इसमें क्या हो रहा है यह जो है, यह इसके सर से touch हो रहा है, यानि कि इसके उपर है, बिल्कुल उपर लगा हो है इसलिए हमने यहाँ पर on का use किया on her head, जो fruit basket है वो उसके सर पर है ठीक है, next है रूही's book is on the table अब यहाँ पर भी same आ रहा है, यहाँ पर भी same जो है, रूही की book जो है वो table से touch हो रही है, उसके उपर रखी हुई है, same यहाँ पर था बट वहाँ पर over का use करा क्योंकि वो उससे touch नहीं कर रहा बट वो उसके उपर है, अब इसकी are prepositions, यह जो words होते हैं, यह सब prepositions होते हैं, prepositions tell us the position of a noun or a pronoun, prepositions जो होते हैं, वो क्या बताते हैं हमें, हमें वो noun की या फिर pronoun की position को बताते हैं, जैसे कि noun क्या है हमारी books, जो है हमारी noun है, तो noun के बारे में क्या बता रहे हैं कि वो किसी चीज के उपर है रूही का back कहा है वो नीचे है तो उसकी position को बता रहे है these words are also called position words इन शब्द को यह जो शब्द बोले जाते हैं इनको हम position words भी बोलते हैं अब यह चीज ध्यान देने वाली है क्यों ध्यान देने वाली है क्योंकि कभी-कभी exams में आ जाता है कि आप position words लिखिए तो बच्ची क्या होता है हम लोग most ही क्या पढ़के जाते हैं proposition का मतलब यह यह words होते हैं हम यह नहीं समझ पाते हैं कि इनको भी proposition बोल सकते हैं और position words को भी proposition बोल सकते हैं यानि कि दोनों ही meaning same होता है बट हमें यह चीज़ पता होनी चाहिए कि दोनों का meaning same है तभी हम exams में उसको अच्छे से कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं इस chapter की exercise में आपके साथ में share करूँ तो आप मुझे comment करके बता सकते हैं आपकी साथ में यह chapter है community box में text कर दूँगी वहाँ पर आप easily comment मुझे कर सकते हैं थैंक्स फो ओची अगर आपको अच्छा लगा है तो please मुझे बताइएगा जरूर थैंक्यू सू मज